हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम फिरोज है। दोस्तों आज मैं रिव्यू करने वाला हूं dermadew shampoo का और आज हम जानेंगे पूरे डिटेल में dermadew shampoo के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसका जो ब्रांड नेम है dermadew है और यह shampoo फॉर्म में आता है, तो dermadew shampoo बोल सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है। आपको आपके नज़दीकी मेडिकल पे ज़रूर मिल जाएगा। दोस्तों यह बालों के लिए बहुत ही लाभकारक है, यही कारण है कि इतना ज़्यादा चलता है, इतना ज़्यादा फेमस है। दोस्तों अगर बात करें इस shampoo के बारे में तो आगे मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि इसका यूज कहाँ पे किया जाता है, इसको कितनी मात्रा में लगाना चाहिए, क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं लगाने के बाद, और इसका प्रॉपर डोज क्या है, कंपोजिशन क्या डाले गए हैं, कितने दिन तक लगाना चाहिए, कैसे लगाना चाहिए, किन किन लोगों के लिए सेफ़ है, किन किन लोगों के लिए सेफ़ नहीं है, पूरी जानकारी दूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। दोस्तों अगर बात करें dermadew shampoo के बारे में तो यह एक आयुर्वेदिक shampoo है। इसमें जितने भी कंपोजिशन डाले गए हैं वो नेचुरली हैं, जैसे कि इसमें डाला गया है aloe vera, ओलस ऑयल, पैशन फ्लेवर, और बाकी जितने इसमें कोई भी सल्फेट फ्री ये है, कोई भी केमिकल नहीं डाला गया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। सल्फेट फ्री बहुत सारे जो shampoo होते हैं उसमें सल्फर डाला होता है, सल्फेट डाला होता है। दोस्तों इसमें नेचुरल कंडीशनर डाला गया है जो कि बहुत ही बेहतरीन है, आपको अलग से कंडीशन कंडीशनर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके साथ साथ नेचुरल मॉइस्चराइज़र डाला गया है। तो ये सब इसमें कंपोजिशन के तौर पे डाले गए हैं। बाकी shampoo में केमिकल भी रहता है जो कि उतना अच्छा नहीं है। दोस्तों अगर बात करें इसके यूज के बारे में तो देखिए इसका जो यूज है ये आपके बालों को, अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा सूखे सूखे रहते हैं तो ये आपके बालों को सूखापन हटाएगा, मॉइस्चराइज़र लाएगा और आपके बाल को शाइनिंग देगा, चमकीला बनाएगा। उसके साथ साथ आपके बाल को अगर बहुत ज़्यादा टूटते हैं तो उसे टूटने से रोकेगा, आपके बाल को हेल्दी बनाएगा, क्योंकि इसमें न्यूट्रिशन जो हैं बालों के लिए बहुत ही बेहतरीन है डाले गए हैं, जो कि आपके बाल को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनाएगा और टूटने से रोकेगा। उसके साथ साथ आपके बालों को घना कर सक घना करेगा, लंबा करेगा और कालापन करेगा। तो ये सब इसके यूज हैं और थोड़ी-थोड़ी मात्रा में ये बाल को, हेयर फॉल को भी रोकता है। बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा। जो लोग इसको हेयर फॉल को रोकने के लिए यूज करते हैं वो इसको हेयर फॉल को रोकने के लिए ना करें, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा यूज नहीं होता है हेयर फॉल में। देखिए ये दिखने में एकदम फ्रेश दिखेगा और आपको चमकीला लगेगा, कालापन दिखेगा, आपके बाल को मजबूती देगा। और जो आपके स्कल्प में जो गंदगी है, जैसे धूल मट्टी हो जाती है, तो उसको भी ये निकाल देता है। तो ये सब इसके यूज हैं। बाकी जो लोग अगर इसको हेयर फॉल के लिए यूज कर रहे हैं या और किसी के लिए यूज कर रहे हैं तो ये बिल्कुल काम नहीं करेगा। बट ये आपके बालों को चमकीला बनाएगा, मजबूत बनाएगा, कालापन लाएगा, थोड़ा बहुत बढ़ाने में मदद करता है। ये सब इसके यूज होते हैं। और इसमें नेचुरली कंडीशनर डाला गया है, वो बहुत बेनिफिशियल है, आपके बाल हमेशा महकते रहेंगे। दोस्तों ये सब इसके थे यूज। अब हम जान लेते हैं साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो देखिए इसके ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं हैं, बट कुछ साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं कि बहुत सारे लोगों को खुजली होने लगती है, लगाने के बाद खुजली होने लगती है, जलन होने लगता है, बट वो बहुत कम मात्रा में। वैसा वैसे तो इसमें सब नेचुरली डाला गया है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों को ईचिंग की प्रॉब्लम होने लगती है।
तो अगर आपको इचिंग की प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसको रख दें, ना यूज करें। इसकी जगह पे आप डॉक्टर से बात करके दूसरा ले सकते हैं। दोस्तों अगर बात करें इसके डोज के बारे में तो देखिए इसका जो डोज है आप हफ्ते में तीन बार ले सकते हैं, नहीं तो आप रेगुलर जो आप shampoo यूज करते हैं उसी तरह आप इसको रेगुलर भी यूज कर सकते हैं। मेरे पास इसका shampoo का बॉटल है, ये दिखने में ऐसा दिखता है और सेम बाकी shampoo की तरह इसको आप ओपन करके हाथ में लेके और आप बाल पहले गीला कर लें, उसके बाद लेके आप अच्छे से लगा लें जब तक लिए पूरा आपके बालों में मसाज हो ना जाए, पूरा बालों में भीन ना जाए। उसके बाद आप इसको धो सकते हैं और धोने के बाद आप इसको छोड़ सकते हैं। देखिए मैं आप यूज कर रहा हूँ और मेरे बाल काफ़ी शाइनिंग हैं, अच्छे दिखते हैं, फ्रेश फील होता है। आप ऐसा डेली भी कर सकते हैं, नहीं तो हफ्ते में तीन बार कर सकते हैं। और यह आपके बालों को मजबूती के लिए है, तो आप इसको जब चाहें तब यूज कर सकते हैं। मोस्टली एक से दो महीना, ज़्यादा दिन इसका यूज नहीं करना चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें अगर इस shampoo को आप यूज कर रहे हैं, क्योंकि इस shampoo के साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन ज़्यादातर ज़्यादा दिन यूज करने से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों ये जो shampoo है ये एट्टी एम एल का आता है, जिसकी प्राइस आपको दो सौ रुपये पड़ेगी। थोड़ा सा कॉस्टली है बट बहुत ही बेहतरीन है। इसके काफ़ी अच्छे आप रिजल्ट हैं जो कि आपको बालों के लिए बहुत ही बेहतरीन है। आपको हेयर फॉल के लिए इसको यूज नहीं करना है। दोस्तों ये पूरी जानकारी थी dermadew shampoo के बारे में। I hope मैं आपको समझा पाया हूँ। आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगले वीडियो में।